हे गाइस, तो कैसे हैं आप सब? आज 10 दिसंबर है और आने वाले वीक के अंदर सबसे पहले हम इसके अंदर बात करेंगे तीन शेयर के बारे में। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था HCC के शेयर के बारे में और इस वीडियो में भी मैं जानकारी देना चाहता हूँ। इसके अंदर आप अच्छी खासी तेज़ी रही, क्यों रही तेज़ी उसका रीज़न आप ज़रूर जानिए, वो भी आसान भाषा में। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, अपने सारे ग्रुप के अंदर शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोज़ के लिए। और इसके अंदर देखें तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि HCC के अंदर तेज़ी की आने की सबसे बड़ी वजह है कि I D B I trustship service limited जो है उसने जो है अपने ये इन्वॉक्ट का मतलब होता है कि जो उसके पास जो गिरवी रखे शेयर थे उसको बेचा है और वो साढ़े तीन करोड़ शेयर थे, तो उस जो प्लेज शेयर थे यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो उसको बेच दिया है इसने। और जो कि HCC की जो प्रमोटर ग्रुप कंपनी है आर्या कैपिटल मैनेजमेंट, उसने कुछ इसके जो डिबेंचर्स है उसको जो है डिफ़ॉल्ट किया था उस वजह से, और वो जो इसने बेचे हैं प्लेज शेयर उसी वजह से जो है ये, ये 270 करोड़ के आसपास का है। और ये डील जो है 2 दिसंबर को हुई थी, उसी वजह से जो है शेयर के अंदर तेज़ी आई। तो ये एक अजीब सी बात है, मतलब कि प्लेज किए हुए शेयर को बेच दिया तो <laughs> इसके अंदर तेज़ी आई। और मैंने बताया भी था अपने पिछले वीडियो के अंदर, वो वीडियो अब आप ज़रूर देख सकते हैं मेरे चैनल के ऊपर, चार पाँच दिन पहले का वीडियो है। और ये इसका डेली चार्ट है। अब ये नेक्स्ट कहाँ जा सकता है, क्या ये ऊपर जा सकता है, नीचे जा सकता है, तो इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि ये बीस रुपये के ऊपर अवेलेबल है। अभी मैंने वीडियो यहाँ पर बनाया था तब जो है सब साढ़े अठारह रुपये के आसपास था। तो इसके अंदर देखें तो ये अच्छा खासा वॉल्यूम यहाँ पर स्पाइक हुआ है, वॉल्यूम है, मोमेंटम है। लेकिन अगर, अगर आप इसके अंदर अब फ्रेश जो है बाइंग करना चाहते हैं तो आप दो, दो टुकड़ों में बाइंग कर, कर सकते हैं अगर आपको, अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो। बाकी मुझे जो इसकी बेस्ट स्ट्रेटेजी लग रही है कि आप इसके अंदर दो टुकड़ों में बाइंग करें और वो भी छोटी सी स्मॉल अमाउंट बाइंग करें अगर करना चाहते हैं तो। अगर आप इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं तो आप साढ़े अठारह रुपये का, साढ़े अठारह से अठारह रुपये का स्टॉप लॉस लेकर इसके अंदर होल्ड रख सकते हैं। ये स्टॉप लॉस जो फ्रेश बाइंग कर सक करते हैं उसके लिए भी है और जो होल्डिंग रखते हैं नीचे के भाव से उसके लिए भी है। और इसका अगर आप करंट मार्केट प्राइस के ऊपर, मतलब कि ये एक ट्रेलिंग टॉप स्टॉप लॉस है, आप चाहे तो जो स्टॉप लॉस है उसको ऊपर भी रख सकते हैं अपने हिसाब से, उन्नीस रुपये से साढ़े उन्नीस रुपये तक भी। लेकिन जो बेस्ट रहेगा वो साढ़े अठारह रुपये के आसपास ही रहेगा। अब ये जा कहाँ सकता है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर वॉल्यूम तो अच्छा है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि अब इसने जो है ये बीस रुपये के लेवल को क्रॉस किया कल और फिर यहाँ पर कंसोलिडेशन किया, तो हो सकता है इसके अंदर ये बाईस रुपये से चौबीस रुपये तक जाने की कोशिश करें आने वाले दिनों के अंदर। लेकिन स्टॉप लॉस ज़रूर रखें क्योंकि कंपनी का फंडामेंटल इतने अच्छे नहीं है, ये मैं आपको खास बता दूं, कंपनी के फंडामेंटल इतने अच्छे नहीं है, लेकिन ये एक मोमेंटम बना हुआ है शेयर के अंदर, इसलिए इसके अंदर एक तेज़ी आ सकती है। बाकी मुझे इस कंपनी के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं है इन द लॉन्ग टर्म, लेकिन अगर आप मोमेंटम का फ़ायदा उठाना चाहें तो उठा सकते हैं। बाकी मर्ज़ी आपकी है, आपको जो, जो कि आप अपनी रिसर्च ज़रूर करें जो कुछ भी करने से पहले। और ये नेक्स्ट शेयर है yes bank का, इसके अंदर भी एक अच्छी खासी तेज़ी रही और इसकी वजह क्या है तो ये भी हम जानेंगे कि यहाँ पर देखें तो ये बताया जा रहा है कि आ, सबसे पहले तो ये इस शेयर के बारे में ही है कि क्यों जंप मारा। तो इसके अंदर देखें तो जी हाँ, यहाँ पर अगर देखें तो आरबीआई ने जो है ये मंजूरी दे दी है प्राइवेट इक्विटी मेजर्स जो है कार्ली एंड एडवेंट इस म्यूचुअल फंड या फिर इस फाइनेंशियल कंपनी को 10 परसेंट के आसपास की yes bank में जो है अपना हिस्सा रखने की मंजूरी दी है। उसी वजह से जो है शेयर भागा है। अब कार्ली एंड एडवेंस एक बड़ी फाइनेंस कंपनी है, आई थिंक ये एफ I S company है और और भी जो है ये पी दो पी फंड्स है जो कि इसके अंदर आठ हज़ार करोड़ का निवेश करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए जो है अभी आरबीआई की मंजूरी <clears throat> बाकी है, लेकिन वो भी मुझे ऐसा लगता है कि मिल जाएगी क्योंकि जो बड़ी बड़ी कंपनी होते हैं उसको मंजूरी मिल ही जाती है। तो उसी वजह से शेयर के अंदर अच्छी खासी तेज़ी आई। और यहाँ पर देखें तो कुछ एक्सपर्ट जो है उसकी सलाह है, एक टिप है जो कि मैं भी उससे सहमत हूँ कि यहाँ पर <clears throat> कहा जा रहा है कि जो कि इसका जो स्टॉप रजिस्टर है वो बीस रुपये के आसपास है। ये तो मैं भी मानता हूँ, कल शेयर में बीस रुपये के ऊपर गया लेकिन ये नीचे आया, वहाँ पर टिक नहीं पाया। और इसके अंदर देखें तो एक जो <clears throat> इसके अंदर जो सपोर्ट है इसका सत्रह रुपये के आसपास है और ये नियर टर्म में यहाँ पर बताया जा रहा है कि इक्कीस से बाईस रुपये तक जा सकता है इन the near future, मतलब कि इंटरडे में एक दो दिन के अंदर ये ऑब्वियसली ये जा सकता है। और अगर बात करें तो इसके अंदर एक बेस्ट जो स्ट्रेटजी मुझे लगी, मैं हमेशा यही जो है अच्छी लगती है। अगर आप इसके अंदर फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो ये इक्कीस रुपये और साठ पैसे के ऊपर जब निकले फ्रेश ब्रेकआउट दे तब इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं और तीस रुपये के टारगेट के लिए। और तब जो इसके अंदर स्टॉप लॉस रहेगा वो जो है सत्रह रुपये से अठारह रुपये के स्टॉप लॉस। हाँ, स्टॉप लॉस आप ज़रूर लें किसी भी शेयर के अंदर, मैं हमेशा कहता हूँ आपके पैसे फंसते नहीं इससे, यही पैसा जो है आप दूसरे फिर शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। ट्रेडिंग अगर आप करते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए कभी भी स्टॉप लॉस लेना मत भूलिए, स्टॉप लॉस ज़रूर लें। और यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि इक्कीस रुपये साठ पैसे से अगर ये ऊपर भागे तब ये सत्रह, तब सत्रह अठारह का स्टॉप लॉस नहीं रहेगा, तब जो स्टॉप लॉस रहेगा वो उन्नीस रुपये पचास पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर आप चल सकते हैं। और तब जो है तीस रुपये का टारगेट वो भी सिक्स मंथ के आसपास के, थोड़ा सा लंबा वक्त के लिए आप इसके अंदर रख रख सकते हैं। बाकी अगर अगर आपका शॉर्ट टर्म व्यू है तो उसका टारगेट क्या हो सकता है, ये मैं yes bank का चार्ट लगा दिया हूँ, एक वन डे का। यहाँ पर अच्छा खासा स्पाइक, वॉल्यूम के अंदर भी स्पाइक और अच्छी खासी डील भी हुई है। और तो इसके अंदर देखें तो यहाँ पर एक अभी उन्नीस रुपये सत्तर पैसे का भाव चल रहा है, तो ये अठारह रुपये पंद्रह पैसे एक अच्छा खासा सपोर्ट दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर इसने एक रजिस्टेंस फेस किया था। तो जैसे कि मैंने कहा कि अठारह रुपये से अठारह रुपये अठारह रुपये पचास पैसे के आसपास का एक स्टॉप लॉस लेकर आप ये इसको ट्रेलिंग टू स्टॉप लॉस भी रख सकते हैं, या फिर कोई फ्रेश बाइंग करना चाहे तो वो इसी स्टॉप लॉस के लेकर आसपास एक स्टॉप लॉस ले सकते हैं। ऊपर में टारगेट जैसे कि मैंने बताया कि सबसे पहले बाईस रुपये, उसके बाद देखें तो चौबीस रुपये, और जो फाइनल टारगेट एक्सपर्ट बता रहे हैं तीस रुपये, मैं भी इससे सहमत हूँ कि यहाँ तक जा सकता है, लेकिन इसके लिए सिक्स मंथ से ट्वेल्व मंथ के आसपास इसके अंदर इतना हो सकता है टाइम। और ये शॉर्ट टर्म में भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म में हो सकता है क्योंकि छोटा शेयर है। और एक चीज़ और जैसे कि मैंने आपको सजाया कर सकते हैं, जैसे कि ये इक्कीस रुपये साठ पैसे के ऊपर निकले तब आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं, आप इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। तब जो है जब ये ब्रेकआउट दे देता है तब टाइम कम लगता है और इसको फिर उन्नीस रुपये अस्सी पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर इसके अंदर बाइंग की जा सकती है और तब ये है चौबीस रुपये से तीस रुपये तक आराम से जा सकता है और आपको तब जो है लंबा इंतज़ार नहीं करना पड़ता है। और ये इसका मंथ मंथली चार्ट है, इसके अंदर वैसे कुछ ज़्यादा लेवल्स की कुछ दिख नहीं रहा, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो एक अट्ठाईस रुपये के आसपास का एक छोटा सा रजिस्टेंस था। तो ये जैसे कि बताया कि ये अगर इक्कीस रुपये साठ पैसे के ऊपर निकलेगा तो ये यहाँ तक तीस रुपये के आसपास जा सकता है, तो ये आपके लिए। और एक चीज़ यहाँ पर के ई आई इंडस्ट्रीज़ का ये डेली चार्ट है, इसके अंदर मुझे भी कुछ थोड़ी सी बाइंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है, अभी तक नहीं आया है, लेकिन ये अभी सोलह सौ चौदह रुपये है, लेकिन ये सोलह सौ अगर नेक्स्ट वीक में सोलह सौ पचास को क्रॉस करता है यहाँ पर, तो इसके अंदर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट आने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पर एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ है। और तब ये, जब ये सोलह सौ पचास को क्रॉस करे तभी इसके अंदर बाइंग करे, अगर आपको करनी है तो, अगर आपको ट्रेडिंग करनी है तो, मतलब कि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बस ये एक इन्फॉर्मेशन है कि सोलह सौ पचास के ऊपर ऊपर जाए तो अगर आपको इसके अंदर बाइंग करनी है तो कर सकते हैं। और इसके अंदर देखें तो कम से कम ये सत्रह सौ बीस से सत्रह सौ पचास तक जा सकता है, और इसके अंदर जो स्टॉप लॉस रहेगा वो सोलह सौ दस रुपये के आसपास का। तो छोटा सा अगर ये इसको पार करता है तब की मैं बात कर रहा हूँ, तो सिर्फ चालीस रुपये का रिस्क है और जो है सौ रुपये के आसपास का रिवॉर्ड इसके अंदर मिल सकता है, तो अच्छा खासा ट्रेड बन सकता है ये। तो इसको भी आप अपने रडार पर ज़रूर रखें, के ई आई इंडस्ट्रीज़। और ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, अपने सारे ग्रुप के अंदर इसको शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So thank you for watching this video. Standard disclaimer, अब ये आप जो भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी मैच्योरिटी के साथ जिम्मेदारी खुद ही ले। So thank you for watching this video.